तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपसे BTech Civil Engineering और BTech Construction Engineering के बीच आपसे मैं एक Course Comparison आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। और साथ में दोस्तों मैं आपसे इन कोर्सेज का आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आपसे मैं डिस्कस करूंगा। तो आपका स्वागत है दोस्तों मेरे इस चैनल में। और अगर आपने 12th की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि 12th की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के खत्म होने के बाद उन वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपसे मैं BTech Construction Engineering course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो बीटेक का मतलब होता है बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी और BTech Construction Engineering का जो कोर्स है वो एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। यह कोर्स चार वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल आठ सेमेस्टर होते हैं। तो BTech Construction Engineering का जो फोकस है वो मैनेजमेंट और एग्जीक्यूशन ऑफ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स के ऊपर है। तो इस कोर्स के माध्यम से आपको प्लानिंग, डिजाइन और कंस्ट्रक्शन के बारे में आपको स्टडी करवाया जाता है, जिसमें कि बिल्डिंग्स, रोड्स, ब्रिजेस एक्सेट्रा आ जाते हैं। तो इस कोर्स को करने के बाद दोस्तों आप construction manager, project managers, site engineer की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। अभी आपसे मैं BTech Civil Engineering course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं। तो BTech Civil Engineering का जो कोर्स है वो भी एक अंडर ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है। तो यह कोर्स भी चार वर्ष का कोर्स होता है जिसमें कुल आठ सेमेस्टर होते हैं। तो आज के टाइम में भी यह फील्ड काफी अच्छी मानी जाती है, जो कि काफी सारे स्टूडेंट्स इस कोर्स को करते हैं, क्योंकि इस कोर्स के माध्यम से आप डीपली स्टडी करते हो, जिसमें आपको डिजाइनिंग, कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस के बारे में आपको स्टडी करवाया जाता है। आप फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर्स जैसे कि buildings, road, bridges, airports etcetera की दोस्तों आप डिजाइनिंग, कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस के बारे में आप डीपली स्टडी करते हो। तो इस कोर्स को पूरा करने के बाद आप structural engineer, civil engineer, geotechnical engineer, transportation engineer etcetera की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो वैसे तो BTech Construction Engineering की जो फील्ड है वो एक सिविल इंजीनियरिंग की फील्ड मानी जाती है। तो इन दोनों कोर्सेज में कुछ सब्जेक्ट्स आपस में सेम हो सकते हैं। तो यह सिर्फ आपके ऊपर है कि आपको कौन सी फील्ड में आपको जाना है। वैसे ये दोनों ही कोर्सेज बेस्ट हैं। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें आप इस कोर्स में आखिर किस प्रकार से एडमिशन ले सकते हो। तो इन दोनों कोर्सेज का दोस्तों यही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आपको जो 12th की जो क्लास है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। आपको 12th की जो क्लास है उसे आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ आपको पास करनी पड़ेगी, जिसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री और जो मैथमेटिक्स का जो सब्जेक्ट है वो आपको कंपलसरी पढ़ना ही पड़ेगा। तो तभी आप इस कोर्स के लिए एलिजिबल हो पाओगे। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे BTech Construction Engineering और BTech Civil Engineering के बीच आपसे मैंने एक Course Comparison आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेज के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो।
तो अंत में दोस्तों, अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।